सतना में मंगलवार रात करीब सवा दस बजे एक तीन मंजिला इमारत गिर गई। मलबे में दबने से एक मजदूर की मौत हो गई है। हादसे के वक्त बिल्डिंग में आठ लोग मौजूद थे। इनमें से पाँच पहले ही बाहर निकल आए, दो को रेस्क्यू टीम ने निकाला। एक मजदूर मलबे में ही दबा रह गया, जिसका शव पाँच घंटे बाद करीब साढ़े तीन बजे निकाला गया। पुलिस के मुताबिक छत्तूमल सबनानी की बिहारी चौक स्थित इस तीन मंजिला बिल्डिंग में रेडीमेड कपड़ों की दुकान और साड़ियों का शोरूम था। ऊपरी मंजिल पर रिनोवेशन का काम चल रहा था। इसी दौरान बिल्डिंग गिर गई। हादसे में दुकान मालिक, उसके दो बेटे, मिस्त्री और मजदूर घायल हो गए हैं। सांसद गणेश सिंह, विधायक सिद्धार्थ कुशवाहा और महापौर योगेश ताम्रकार के साथ कई व्यापारी भी मौके पर पहुंचे। पुलिस ने बताया कि छत्तूमल सबनानी का बेटा नरेंद्र सबनानी उर्फ पिंकी पिछले कई दिनों से इस बिल्डिंग में तोड़फोड़ और रिनोवेशन का काम करा रहा था। मंगलवार रात दो मिस्त्री और तीन मजदूर काम कर रहे थे। एक मिस्त्री दीवार जोड़ रहा था, जबकि दूसरा मिस्त्री एक मजदूर के साथ बीम काट रहा था। नरेंद्र भी अपने बेटे हितेश और नीतीश के साथ इस बिल्डिंग के पिछले हिस्से में मौजूद था। काम के दौरान तेज आवाज के साथ बिल्डिंग के आगे का हिस्सा स्लैब सहित भरभरा कर गिर गया। हादसा होते ही नरेंद्र अपने दोनों बेटों के साथ पीछे से बाहर निकल गए। उनके साथ रामदेव नाम का मिस्त्री भी निकल गया। चारों बिना किसी से कुछ कहे सीधे जिला अस्पताल पहुंच गए। नरेंद्र ने हादसे की जानकारी न तो पुलिस प्रशासन को दी, न ही किसी और को। बिल्डिंग के गिरने से इलाके में हड़कंप मच गया। लोगों ने पुलिस को सूचना दी। पुलिस और प्रशासनिक अफसरों के साथ एसडीआरएफ की टीम भी मौके पर पहुंची। नगर निगम की जेसीबी मंगवाई गई। रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू हुआ। इसी बीच सोनू कोल नाम के मजदूर को मलबे से सुरक्षित बाहर निकाला गया। सोनू खुद एम्बुलेंस में जाकर बैठ गया। भीषण हादसे के बाद उसे मामूली चोटें आई हैं। उसके भीतर इतनी दहशत थी कि वह सिर्फ रोए जा रहा था। करीब तीन घंटे के बाद छोटे नाम के मिस्त्री तक भी रेस्क्यू टीम पहुंच गई। वह बिल्डिंग के पिछले हिस्से में फंसा हुआ था। उसे बाहर निकालकर अस्पताल भेजा गया। उसके पैर और कूल्हे में चोटें आई थीं। छोटे ने बाहर निकलते ही उसके साथ काम कर रहे उसके बेटे बालेंद्र के बारे में पूछा। बालेंद्र के मोबाइल पर संपर्क किया गया। उसने बताया कि हादसे के वक्त वह बाहर खड़ा हुआ था। उसे भी गंभीर चोटें आई हैं। इसके बाद रेस्क्यू टीम उसका पता लगाने में जुट गई। रात लगभग साढ़े तीन बजे मजदूर का शव मलबे से दबा मिला।